हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले केवल एक ही शेयर के बारे में एंड किस टॉपिक के बारे में बात होने वाली है। तो ऑब्वियसली क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स यहाँ पे जारी है और इस कंपनी के नंबर्स का इंतजार हर कोई यहाँ पे कर रहा था। एंड मैं अगेन कहना चाहूँगा, सिर्फ नाम देखकर जाओगे, वीडियो छोड़ देंगे, ठीक है, आपकी मर्जी, बट जो इंपॉर्टेंट लर्निंग पॉइंट होता है ना वो आप मिस कर देते हो। एंड मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो इस वीडियो को आधा देखेगा ना और कल जाके इस स्टॉक को चेक करेगा और कमेंट इसी कमेंट में आके बोलेगा अरे सर आप तो ये ऐसा ऐसा बोल रहे थे तो उल्टा हो गया करके। तो दोस्तों याद रखना, यहाँ पे ऑपरेटर आपको बुरी तरीके से फंसा सकते हैं, बुरी तरीके से मतलब बुरी तरीके से, तो संभाल कर रह, यहाँ पे रहना आना चाहिए। अभी कितने सारे लोग आगे वीडियो को फॉरवर्ड भी कर दिया होगा, नाम देख लिया होगा, अरे इस स्टॉक की बात हो रही, छोड़ देते हैं, और जो मेन पॉइंट है वो ही छूट जाते हैं उनसे, तो वो लर्निंग के ऊपर फोकस देते हैं नहीं एंड बाद में अटक जाते हैं। तो एनीवेज अगर आप सिंसियरली देखना चाहते हो तो सारी चीज़ों को देख सकते हो, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि इसमें आपने सावधान रहना चाहिए। तो कौन से स्टॉक की बात हो रही है, कौन से कंपनी के नंबर्स को हम लोग पढ़ने वाले हैं, आपको डरने की जरूरत नहीं, ये कंपनी आपके पोर्टफोलियो में डेफिनेटली नहीं होगी अगर आप इस चैनल को फॉलो करते होंगे, क्योंकि हमेशा मैंने आप लोगों को सिखाया कि बिजनेस देखकर ही कोई भी शेयर खरीदना होता है या फिर अवॉइड करना होता है, वो उसी पॉइंट से होता है। सो इसके बिजनेस की बात करें इतना कुछ खास नहीं था, और बाद में तो पूरी बैंड ही बच गई जिसका नाम है पेटीएम। सो पेटीएम के नंबर्स दोस्तों सामने आते हुए देखने को मिल चुके हैं। प्रॉपरली नंबर्स को पढ़ेंगे। अभी पहला ही एक प्राइमा फेसी मतलब बोलते ना, आ, आ, क्या बोलते एक व्यू होता है हम लोगों का कि भाई पता है कि पिटाई होने वाली है भाई साहब, ठीक है, बट फिर भी आप सभी लोगों को पता है शॉर्ट टर्म में बहुत बड़ा बड़ा खेल चलता है, ऑपरेटर उल्टा फुल्टा खेल चलता है। एंड इसमें अगर देखा गया बड़ा खेल चलने के चांसेस क्यों है, इसमें बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस भी फंसे हुए हैं, खास करके फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, तो कुछ ना कुछ तो चाहिए भाई। एंड रिटेल इन्वेस्टर तो आपको पता है जो खास करके पढ़ते नहीं रिटेल इन्वेस्टर, उनके लिए तो भाई सबसे बड़ा मतलब पॉइंट कौन सा होता है, 369 का अगर हो गया 400 तो डेट्स इट, उनके लिए काफ़ी है, वो खरीद लेते हैं स्टॉक को, आगे पीछे कुछ देखते हैं और वही स्टॉक फिर बाद में 369 का 269 हो जाता है, इसलिए वो फंसते रहते हैं। एनीवेज उसके ऊपर हम लोग थोड़ी देर बाद आ जाएंगे, पहले कंपनी के नंबर देख लेते हैं। सो नंबर्स की बात करें तो इसके पहले हम लोगों ने पेटीएम को कभी इतना कवर नहीं किया है, एक वीडियो तो कभी कभी भी नहीं बनाया, बट इस वक्त क्यों बना रही है, यस पेटीएम पेमेंट बैंक के ऊपर जो बैन लगा है आरबीआई के द्वारा, तो अभी इनका बिजनेस ही डिस्टर्ब हो गया। तो कितना डिस्टर्ब हुआ है उसको अभी हम लोग को यहाँ पे चेक करने। तो सबसे पहले सीक्वेंस मार्च, दिसंबर मार्च का सीक्वेंस है, जो भी फिगर्स है हम लोग को किस में देखने को मिल रहे हैं, मिलियंस में देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, सीक्वेंस तो बिल्कुल ठीक है। देन अभी हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, थोड़ा मैं जूम कर लेता हूँ क्योंकि नंबर्स काफ़ी छोटे लिखे हुए हैं, तो अभी प्रॉपरली विजिबल रहेगा। इनकम देखिए तेईस हज़ार नाइन एटी एट, लास्ट टाइम था उनतीस हज़ार और उसके पहले था चौबीस हज़ार। सो आप देख सकते हो उनतीस का तेईस हो गया, चौबीस का तेईस के रेंज में आ गया। एंड इनफैक्ट इसका और गहरा इंपैक्ट क्वार्टर वन में देखने को मिलेगा, ठीक है। क्वार्टर फोर में भाई कुछ तो बिजनेस चल रहा था, बीच में ही खबर आ गई, तो इसलिए कुछ तो कमाई हुई थी। सो इससे भयंकर नंबर क्यू वन में देखने को मिलने वाले, तो इसलिए मैंने कहा कि वीडियो को पूरा देख लेना, ये पॉइंट आपको समझ में आना चाहिए। एनीवेज खर्चा कितना है, छब्बीस, थर्टी टू, ट्वेंटी सिक्स। तो हमेशा आप सभी लोगों को पता है इनकम माइनस एक्सपेंडिचर, प्रॉफिट मिलेगा या फिर लेस, एंड पेटीएम हमेशा लॉस में ही रहा है मैक्सिमम टाइम। सो अगर हम लोग लॉस की बात करें तो कितना है लॉस, टू नाइन टू सिक्स का लॉस है। लास्ट टाइम था इक्कीस सौ बहत्तर और उसके पहले था सोलह सौ। सोलह सौ का लॉस लगभग तीन हज़ार चला गया टू नाइन टू सिक्स मतलब। और इक्कीस सौ का लॉस भी आप देख सकते हो टू नाइन टू सिक्स तक चला गया। तो भयंकर मैसिव लॉस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। ये तो इनका नॉर्मल लॉस हर वक्त होता था। ये कोई जो आप ये सोच रहे हो ना पेटीएम पेमेंट बैंक के चलते हुआ नहीं नहीं। इसके बाद का जो एडजस्टमेंट है आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है loss on impairment of associate. ये जो बाकी की चीज़ें जो इन्होंने बताई है, किस पॉइंट की बात कर रहे थे, ये देखिए मैं डायरेक्टली उसी के ऊपर जंप लेके आ गया। पॉइंट नंबर एट, अरे वही section thirty five A banking regulation act के पावर का इस्तेमाल किया आरबीआई ने, वही पेटीएम पेमेंट बैंक की अगर हम लोग बात करें तो इस चीज़ के चलते उनके ऊपर बैन लग गया, अभी वो काम कर नहीं सकते, बहुत सारी चीज़ें वापस यहाँ पे सब कुछ खत्म होते हुए देखने को मिल रही है। तो इसी को पॉइंट नंबर एट में हम लोग को वो सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। आप देख सकते थोड़ा सा इसको मुझे ढूंढना पड़ेगा, मिल जाएगा, कोई बात नहीं। ये देखो, यही उन्होंने पॉइंट नंबर एट में लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? Loss on impairment of associate आठ। एंड इसी चीज़ के चलते नोट नंबर एट के चलते देखिए कंपनी का ये एक्चुअल लॉस यहाँ तक था, उसके बाद और एक्स्ट्रा टू टू सेवन वन का लॉस और उन्होंने दिखा दिया। मतलब उनके शेयर होल्डर को बता रहे भाई ये पेटीएम पेमेंट बैंक में जो इश्यूज हुए थे इस चीज़ के चलते टू टू सेवन वन का इसको लॉस भी पकड़ लेना, ठीक है। मतलब ये लॉस देखिए बढ़ के कितना हो गया, five three six four. Last time कितना था टू टू वन जीरो और उसके पहले सोलह सौ अस्सी। तो आप देख सकते हो क्या कंपैरिजन है, सोलह सौ अस्सी का लॉस पाँच हज़ार के परे चला गया और बाईस सौ का लॉस पाँच हज़ार के परे चला गया। बहुत ही ख़राब परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो ये दिक्कत हम लोग को ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो इसको आप लोगों ने क्या करना है, डेफिनेटली नोट करके यहाँ पे चलना है, इसको बिल्कुल भी भूलना यहाँ पे नहीं है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो आगे आगे बढ़ेंगे तो अभी और क्या ही रहेगा। तो फाइनली भी आप लोगों को आखिर में क्या देखने को मिल जाता है, लॉस फॉर द पीरियड और द ईयर. तो हर जगह पे लॉस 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 ही है। तो कितने का लॉस है, फाइव फिफ्टी, ठीक है, फाइव फाइव जीरो फाइव का लॉस, टू टू वन सेवन इसके पहले था और सोलह सौ, सोलह सौ का लॉस साढ़े पाँच, बाईस सौ का लॉस साढ़े पाँच हज़ार। मतलब आप अंदाज़ा लगा रहे हो कितना भयंकर नुकसान पेटीएम का हम लोग को होते हुए देखने को मिल चुका है। एक्सेप्शनल आइटम, एक्सेप्शनल तो नहीं बोल सकते इसको, जो लॉस उन्होंने यहाँ पे दिखाया था उसके चलते भी एंड बाकी चीज़ों के चलते भी। एंड चलिए अर्निंग पर शेयर को भी फॉर्मेलिटी कर ही लेते, कितना तीन का ईपीएस था, तीन का ईपीएस था, कितना हो गया नौ का। भाई खुश मत होना, ये प्लस में नहीं है, ब्रैकेट में है, मतलब माइनस में नीचे चला गया भाई। जितना बढ़ेगा माइनस में, माइनस दस माइनस ट्वेल्व उतना खराब। तो तीन का ईपीएस कितना हो गया, माइनस तीन का ईपीएस माइनस नाइन हो गया। सो हर जगह पे हम लोग को क्या देखने को मिल रहा है, सिर्फ और सिर्फ पुअर परफॉर्मेंस ही देखने को मिल रहा है। और इस पॉइंट को भूलना मत दोस्तों, ये तो क्यू फोर के थे, क्यू फोर में तो चलिए जनवरी फरवरी मार्च कुछ तो उनका बिजनेस चल रहा था। क्वार्टर वन में तो पूरी तरीके से डिस्ट्रक्शन ही हम लोग को देखने को मिलने वाले। मतलब आगे क्वार्टर वन के जो नंबर रहेंगे उसको ईयर ऑन ईयर कंपेयर ना ही करे तो बेहतर रहेगा, ऐसा मुझे लगता है, ठीक है। तो इस प्रकार का नज़ारा हम लोग को पेटीएम में देखने को मिल चुका है।
सो ठीक है दोस्तों, मेन जो बात थी वो मैंने आपके सामने रख दी। अभी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है भाई, जिससे आपके बच आप, आप मतलब आपने उससे बच के रहना है, ठीक है। अभी जैसे मैंने कहा कि जो शेयर बाजार को प्रॉपरली समझता है, प्रॉपरली समझने वाला इंसान मतलब क्या भाई, इन्वेस्टर के हिसाब से जो बिजनेस को समझता है, तो उसको तो समझ में आ गया भाई कि पेटीएम का भविष्य तो पूरा अंधकार में है, ठीक है। बट जिसको बिजनेस से लेना देना नहीं, वो क्या करेगा, कल सुबह जाके देख कर देखेगा सिक्स थ्री सिक्सटी नाइन का अगर सर्किट लग जाता है, मान लीजिए चार पाँच परसेंट मान लीजिए सर्किट लगता है और ऊपर और ऊपर, दैट्स इट, उसके लिए नंबर्स अच्छे वो मान के चलता है। तो ऐसे लोगों को क्या करते हैं ऑपरेटर्स, बहुत अच्छी तरीके से फंसा लेते हैं, ठीक है। और उनके मतलब बोलते हैं ना lack of knowledge, lack of lack of efforts, वो डालते ही नहीं है, तो इसी चीज़ का खामियाजा उनको बाद में भुगतना पड़ता है, ठीक है। और याद रखना कभी भी वो क्या करते हैं, ऐसे लोगों को हमेशा उम्मीद दिखा दिखा कर थोड़ा थोड़ा नीचे करके लाते हैं। आप पेटीएम देख सकते हैं, एक झटके में नीचे नहीं आया, दिखा बीच बीच में थोड़ा सा जंप करवा करवा कर उसको यहाँ पे नीचे लाया जा चुका है, ठीक है। तो बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा भाई, यहाँ पे तो बिजनेस तो कुछ है नहीं खास, ठीक है। थ्री सिक्सटी नाइन हो, फोर सिक्सटी नाइन हो, फाइव सिक्सटी नाइन हो, वो ट्रेडिंग से रिलेटेड ठीक है। ट्रेडिंग एक अलग एक्टिविटी होती है भाई, शॉर्ट रेंज में दो दिन ऊपर भगा दिया, दस परसेंट कमा लिया, वो चले गए। उसको इन्वेस्टमेंट नहीं समझना है, इन्वेस्टमेंट के लिए लेफ्ट टू राइट ऊपर जाना चाहिए और लंबी अवधि के लिए हमें रुकना पड़ता है। यहाँ पे लंबी अवधि के लिए रुककर फिलहाल जो सिचुएशन है वहाँ पे तो कोई कुछ चीज़ें नज़र ही नहीं आ रही है, ठीक है। तो ये चीज़ों को समझो, कल क्या होगा उसके हिसाब से ये चीज़ें डिसाइड नहीं करनी है। क्रिकेट का एग्जांपल ले लूँ तो बोलते हैं ना कि अगर मान लीजिए कोई नाइन्थ नंबर पे आ गया, आखिरी नंबर पे नौ विकेट करके लास्ट बैट्समैन आ गया इलेवेंथ नंबर का, तो हम क्या एक्सपेक्ट करेंगे उससे? कुछ भी नहीं भाई, ये क्या ही खेलेगा। बट होता है कभी कभी मार देते भाई, पचास रन मार देते, तो क्या करोगे, बोलोगे अच्छा है करके। अरे कंसिस्टेंसी तो देखो, कितनी बार खेलता है ऐसा तो देखो, एक आध बार खेल के क्या हो जाएगा। तो इन चीज़ों को समझो, वरना बुरी तरीके से ऑपरेटर का ही ऑक्सीजन होता है भाई, ऐसे लोगों को वो फंसाते रहते हैं। सो हम तो पहले से ही इस कंपनी से दूर हैं। बिजनेस ओरिएंटेड अगर मैं बात करूँ तो ठीक है, जिसको खरीदना है बेचना है भैया आपकी मर्जी, बट बिजनेस तो इनका बिल्कुल भी ठीक नहीं चल रहा है। लाख करोड़ का मार्केट कैप वाली कंपनी हुआ करती थी, बीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप देखने को मिल रहा है, बाकी कुछ बचा नहीं है, सब कुछ माइनस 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 में ही है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे इंस्टीट्यूशंस देखिए, सिक्सटी सिक्स परसेंट इंस्टीट्यूशंस के पास शेयर्स है भाई, ठीक है, और पब्लिक के पास कितना थर्टी टू। अभी अब धीमे धीमे पब्लिक को ये शेयर दिए जाएंगे, थर्टी का थर्टी टू हो गया, थर्टी फाइव खरीदेंगे भाई वो, क्योंकि जिनको ये चीज़ प्यारी है, तेज़ी प्यारी है, वो ब्लाइंडली खरीद लेते हैं, ठीक है। तो मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा, उस चीज़ को लेकर आप लोगों ने यहाँ पे सावधानी बरतनी चाहिए, वरना ऐसे बहुत सारे शेयर्स हैं दोस्तों, वो आप लोगों को बार बार यहाँ पे फंसाते रहते हैं। मैं अगेन कह रहा हूँ, अगर आपको जाना है आप जा सकते हैं, आपको अवॉइड करना है, एवरेज करना है, होल्ड करना है, वो आपकी मर्जी, बट आपका कोई भी डिसीजन हमेशा बिजनेस ओरिएंटेड ही रहना चाहिए। एंड बिजनेस देखने वाले को समझ में आता है भाई कि इनका बिजनेस कुछ नहीं चल रहा है, तो क्यू फोर तो ठीक ही था, क्यू वन देखोगे तो मतलब ना ही देखोगे तो ही बेहतर रहेगा, इतना खराब परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। तो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, वार्निंग वाली चीज़ें थी, सारी यहाँ पे मैंने कवर कर ली है, ठीक है। आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।